Hi everyone, it's me Anjali Verma, your chemistry educator. और आज के इस video में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं chemical properties of metals and non metals. तो लास्ट video में हम लोगों ने फिजिकल प्रॉपर्टीज को डिस्कस करा था। यहाँ पर हम लोग केमिकल प्रॉपर्टीज देखेंगे, जो भी केमिकल रिएक्शंस अकर करती हैं metals और Non Metals की, वो सारी रिएक्शंस आज की इस video में हम लोग देखने वाले हैं। तो सबसे पहले we start with the reaction of metals with oxygen. अगर metals ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट करेंगे तो क्या बनेगा? बहुत ही सिंपल है यार, ऑक्साइड बनेगा। So this is the reaction. Whenever metals, any metal reacts with oxygen, it forms metal oxide. ठीक है, तो ये रिएक्शन हमारे पास अकर करती है। दो हमने यहाँ पर एग्जाम्पल्स लिखे हुए हैं, इस बैलेंसिंग को सही कर लो आप, दिस वुड बी 3। ठीक है, कॉपर की रिएक्शन ऑक्सीजन के साथ हुई तो क्या बना? कॉपर ऑक्साइड। ये हमने फर्स्ट चैप्टर में भी रिएक्शन पढ़ी हुई है, है ना। ये रेडिश ब्राउन कलर का होता है, जैसे ही हम इसे हीट करते हैं, हीट करेंगे, बर्न करेंगे, कंबशन करेंगे तो किसके साथ रिएक्शन होगी? ऑक्सीजन के साथ। तो ये मेटल है, है ना, तो क्या बनेगा? मेटल का ऑक्साइड। और ये नेचर में कैसे होते हैं? ये नेचर में बेसिक होते हैं, बेसिक यानी कि एल्कलाइन होते हैं। ठीक है, और हमने ये भी पढ़ा था इसका कलर क्या होता है? ब्लैक होता है। ठीक है, ये चीजें हमने पहले भी डिस्कस करी थी। अब देखो दूसरी एक और रिएक्शन है, एल्यूमिनियम ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट कर रहा है, एल्यूमिनियम ऑक्साइड ये यहाँ पर बना रहा है। ठीक है, तो अगेन देखो ये मेटल है तो क्या बनाएगा? मेटल ऑक्साइड। अब हमें पता है जो metals हैं वो सेम रिएक्टिव नहीं होते हैं। ऐसा नहीं है कि सारे metals की जो रिएक्टिविटी हो वो सेम हो, ऐसा तो नहीं है। कुछ मेटल ज्यादा रिएक्टिव होते हैं, कुछ तो उससे थोड़े कम होते हैं और कुछ तो लीस्ट ही रिएक्टिव होते हैं। तो हमें कैसे पता चलेगा? ये हम रिएक्शन करके ही देखेंगे। कुछ metals जो हैं बहुत ही क्विकली ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट कर जाएंगे, कुछ थोड़ा टाइम लगाएंगे। ठीक है, तो वही चीज हमने यहाँ लिखी है, all metals do not react with oxygen at the same rate. Same speed के साथ रिएक्शन ऑब्वियसली नहीं होगी क्योंकि metals की रिएक्टिविटी डिफरेंट होती है। ठीक है, अब देखो different metals show different reactivities towards oxygen. तो हम लोग यहाँ पर स्टेप वाइज देखने वाले हैं कौन से सबसे ज्यादा रिएक्टिव हैं, वो कैसी रिएक्शन दिखाते हैं, नेचर क्या है ऑक्साइड्स का वो भी देखेंगे। कुछ डिफरेंट टाइप की ऑक्साइड्स भी होती हैं, वो क्या है, उनका नाम क्या है, ये सब कुछ हम देखने वाले हैं। ठीक है, तो देखो सबसे पहले रिएक्टिविटी सीरीज आई होप आप लोगों को लर्न होगी, फर्स्ट चैप्टर में ही मैंने लर्न करवा दी थी। तो हमें पता है top of the reactivity series पे पोटेशियम और सोडियम आते हैं, तो ये दोनों सबसे ज्यादा रिएक्टिव होते हैं, तो ये सबसे ज्यादा विगरस, सबसे ज्यादा खतरनाक रिएक्शंस दिखाएंगे।
जैसे ही आप इनको ओपन में भी छोड़ दोगे ना, ठीक है, खुले में आपने इनको छोड़ दिया, आसपास क्या है हमारे ऑक्सीजन, तो आपको बर्न करने की भी जरूरत नहीं है, आसपास के ऑक्सीजन के साथ ही ये रिएक्ट कर लेते हैं क्योंकि इतने ज्यादा रिएक्टिव हैं, और जैसे ही ये रिएक्ट करते हैं सो ये आग लगा लग जाती है, मतलब इसमें, ठीक है, इनमें आग लग जाती है, ये फायर कैच कर जाते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आपको पता है, देखो ऑक्सीजन जो है कंबशन का सपोर्टर होता है, तो जैसे ही इनकी रिएक्शन हुई ऑक्सीजन के साथ तो इन्होंने बनाया सोडियम ऑक्साइड, ठीक है। ऑक्साइड तो डेफिनेटली बनेगा ही क्योंकि ये मेटल है, ऑक्सीजन के साथ रिएक्शन हो रही है, सो मेटल ऑक्साइड यहाँ पर बनेगा ही बनेगा। इसके साथ साथ आग भी ये पकड़ ले रहा है, इसमें आग भी लग जा रही है, ठीक है। क्यों लग रही है? बिकॉज ये रिएक्शंस बहुत ही विगरस होती है, जैसे ही रिएक्शन होती है बहुत ज्यादा अमाउंट में यहाँ पर हीट एनर्जी इवॉल्व होती है। अब इतनी ज्यादा हीट एनर्जी इवॉल्व होगी so it will catch fire, ठीक है। So metals such as potassium and sodium react so vigorously that they catch fire even if they are kept in the open, ठीक है। अब खुले में रखने में आग पकड़ ले रहे हैं तो खुले में तो रख नहीं सकते हैं, तो किस में रखते हैं इनको हम? केरोसिन ऑयल में इमर्स करके रखते हैं। क्यों रखते हैं? क्वेश्चन पूछा जाता है, एनसीईआरटी इंटेक्स्ट क्वेश्चन है, तो रीजन क्या होगा? To prevent the accidental fires, because these metals are highly reactive, so they catch fire even when they are kept in open. Clear हो गया? तो सोडियम पोटेशियम इतने ज्यादा रिएक्टिव हैं कि खुले ऑक्सीजन के साथ, ठीक है, मतलब खुले में रख दिया तो आसपास जो एटमॉस्फेयर में ऑक्सीजन है उसी के साथ रिएक्ट करके दे कैच फायर। उसके बाद देखो नेक्स्ट, यहां पर कुछ हमारे पास ऐसे भी metals हैं जो मॉडरेटली रिएक्टिव होते हैं। ये आग तो नहीं कैच करते हैं बट ये ऑक्साइड की लेयर बना देते हैं, और ये जो लेयर होती है ये प्रोटेक्टिव लेयर की तरह एक्ट करने लगती है इनके लिए, ठीक है। At ordinary temperature, surfaces of metals such as magnesium, aluminium, zinc, lead, ये कहाँ पर आते हैं? ये middle of the reactivity series में आते हैं। So they are covered with a thin layer of oxide. Oxide तो यहाँ पर भी बन रही थी बट ये फायर कैच कर रहा था। यहाँ पर ऑक्साइड की लेयर बन रही है और ये एक प्रोटेक्टिव लेयर की तरह एक्ट कर रही है। जैसे एल्यूमिनियम की अगर मैं बात करूँ ना, तो एल्यूमिनियम के बाहर एल्यूमिनियम ऑक्साइड की लेयर बन जाती है जब ये ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट करता है। ये इसको फर्दर कोरोजन से प्रोटेक्ट करती है, इसीलिए इसको हम एक प्रोटेक्टिव लेयर कह रहे हैं। It prevents the metal from further oxidation, उसका आगे ऑक्सीडेशन या फिर कोरोजन नहीं होने देती है ये लेयर, ठीक है, समझ में आया। अब यहाँ पर देखो एक प्रोसेस है जिसका नाम है एनोडाइजिंग। एनोडाइजिंग का मतलब क्या है? A for anodising, A for aluminium. तो ये जो प्रोसेस है कौन से मेटल के लिए है? एल्यूमिनियम मेटल के लिए है, ये हमने याद कर लिया।
इसमें हम इलेक्ट्रोलिसिस करवाते हैं। एक चीज तो अभी हमें समझ में आ गई, एल्यूमिनियम ऑक्साइड जब बनता है तो वो एक प्रोटेक्टिव लेयर की तरह बिहेव करता है। तो अगर मुझे एल्यूमिनियम को प्रोटेक्ट कराना है फ्रॉम कोरोजन तो उसमें एक बहुत ही स्ट्रॉन्ग लेयर मैं एल्यूमिनियम ऑक्साइड की बना सकती हूँ। वो बनाने का प्रोसेस ही एनोडाइजिंग कहलाता है। It is a process of forming a thick oxide layer of aluminium, ठीक है। एल्यूमिनियम की बहुत ही थिक लेयर हम एल्यूमिनियम के बाहर बनाते हैं, किसकी? एल्यूमिनियम ऑक्साइड की, ठीक है। एल्यूमिनियम ऑक्साइड की लेयर हम बाहर से बना रहे हैं एल्यूमिनियम के। This is a very thick oxide layer जो इसको फर्दर कोरोजन से प्रोटेक्ट करती है। अब इसमें हम करते क्या है, देखो यहाँ पर सबसे पहले जो इंपॉर्टेंट चीजें हैं वो मैं आप लोगों को बता देती हूँ, ठीक है। एनोडाइजिंग में हम एल्यूमिनियम का आर्टिकल लेते हैं, इसको हम क्या बनाते हैं, एनोड। हमें पता है दो इलेक्ट्रोड्स होते हैं, एनोड और कैथोड। तो एल्यूमिनियम को हम एनोड लेते हैं, ठीक है। और इलेक्ट्रोलिसिस हम किसके साथ कराते हैं, सो डाइल्यूट सल्फ्यूरिक एसिड के साथ, ठीक है। जैसे ही इलेक्ट्रोलिसिस होगा तो एनोड पे ऑक्सीजन गैस जो है वो इवॉल्व होगी, ठीक है। ऑक्सीजन गैस जैसे ही इवॉल्व होगी, सो हमने तो एनोड को ही एल्यूमिनियम बनाया है, तो ये बहुत ही स्ट्रांगली एल्यूमिनियम के साथ रिएक्ट करेगा, ठीक है। जो ऑक्सीजन इवॉल्व हुई है एल्यूमिनियम के साथ वो रिएक्ट करेगी, एल्यूमिनियम ऑक्साइड की यहाँ पर लेयर बन जाएगी। इस तरीके से हमारी रिएक्शन बैलेंसिंग होगी। तो यहाँ पर देखो एक बहुत ही थिक प्रोटेक्टिव ऑक्साइड लेयर बन जाएगी जो कि फर्दर उसको कोरोजन से प्रोटेक्ट करेगी एंड ऑल्सो ये बहुत ही अट्रैक्टिव फिनिश दे देती है उस एल्यूमिनियम आर्टिकल को। आई होप यार इतनी चीजें आप लोगों को समझ में आ गई होंगी। बाकी जो बीच की लाइंस हैं वो ऑलरेडी मैंने आप लोगों को एक्सप्लेन कर दी हैं, ठीक है। चलो अब आगे देखते हैं और metals किस किस तरीके से रिएक्ट करते हैं। तो अगर आप कोई भी आयरन का मेटल लोगे, ठीक है, आयरन मेटल लोगे या इसका पीस लोगे, ठीक है, टुकड़ा लोगे, तो वो तो विगरसली बर्न नहीं करेगा। बट अगर आप आयरन फिलिंग्स ले लोगे, आयरन फिलिंग्स क्या होती हैं, ये चूरे चूरे, ठीक है, आयरन को चूरा चूरा कर दो, पाउडर्ड फॉर्म समझ लो उसका, उसको आयरन फिलिंग्स हम कहते हैं। अगर इसको आप हीट करोगे ना, ये बहुत ही विगरसली बर्न करेगी। अगेन जैसे हमारी सोडियम में हो रही थी उस लेवल तक तो नहीं होती है, बट हाँ विगरस रिएक्शन होगी। अब क्यों होगी? मेटल के केस में तो नहीं हो रही है, कोई अगर मैं टुकड़ा उसका ले रही हूं तो नहीं हो रही है, बट इस केस में क्यों हो रही है समझो। ये हम वैसे क्लास ट्वेल्थ में पढ़ते हैं केमिकल काइनेटिक्स में, एक टॉपिक है रेट ऑफ रिएक्शन, ठीक है। रेट ऑफ रिएक्शन हमेशा ही इंक्रीज होती है when we increase the surface area. और सरफेस एरिया कैसे बढ़ेगी? सरफेस एरिया तब बढ़ेगी जब हम पाउडर्ड फॉर्म ले लेते हैं किसी भी चीज का।
पाउडर्ड फॉर्म में क्या होता है? पाउडर्ड फॉर्म में surface area is increasing. Surface area अगर इंक्रीज हो रही है तो रेट ऑफ रिएक्शन इंक्रीज हो रही है। रेट ऑफ रिएक्शन बढ़ रही है, जल्दी रिएक्शन अकर कर रही है, विच मींस ये हीट करने पर ही फायर कैच कर लेगा। एग्जैक्टली नॉट फायर, बट हाँ बहुत विगरस रिएक्शन होगी, ठीक है। तो आई होप ये चीज आपको समझ में आ गई होगी। कॉपर का तो मैंने पहले ही बता दिया था, हीट करेंगे तो बर्न नहीं करता है, बट ऑक्साइड की लेयर बना देता है, ब्लैक कलर की ये लेयर होती है। कुछ ऐसे भी metals हैं जो ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट ही नहीं करेंगे, वो हमारे लीस्ट रिएक्टिव metals होते हैं, जिनको हम नोबल metals भी कहते हैं। नोबल metals क्या हैं? सिल्वर, गोल्ड, प्लैटिनम, ये बिल्कुल रिएक्ट नहीं करते हैं ऑक्सीजन के साथ इवन एट हायर टेम्परेचर्स। आप कितना भी टेम्परेचर क्यों ना दे दो, कितना उसको हीट कर दो, बट ये बर्न नहीं करेंगे, ये रिएक्ट ही नहीं करेंगे ऑक्सीजन के साथ। So I hope this is clear. तो ऑक्सीजन के साथ रिएक्शन हमने देख ली है। अब हम देखते हैं नेचर ऑफ मेटल ऑक्साइड्स। अभी मैंने क्या बताया था, ये जो ऑक्साइड्स होती हैं ये नेचर में बेसिक होती हैं। एक्चुअल में अगर आप पीरियोडिक टेबल को देखोगे तो उसमें जो फर्स्ट ग्रुप आता है और जो सेकंड ग्रुप आता है, इन दोनों में ही metals हैं, ठीक है। और इन metals को हम क्या कहते हैं, फर्स्ट ग्रुप वाले को एल्कलाइन metals और इस वाले को एल्कलाइन अर्थन metals, ठीक है, एल्कलाइन अर्थन metals. तो यहाँ पर एक चीज समझ रहे हो, टर्म क्या आ रहा है, एल्कली वाला। एल्कली किसको कहते हैं? ऐसे बेस को जो वाटर सॉल्यूबल होता है। तो विच मींस यहाँ पर रिलेट कर पा रहे हो कि इनके जो ऑक्साइड्स भी होंगे वो भी नेचर में कैसे होंगे, बेसिक होंगे। समझ में आया? अब कुछ तो बेसिक होते हैं बट कुछ हमारे पास एम्फोटेरिक भी होते हैं। एम्फोटेरिक का मतलब क्या है, ऐसे ऑक्साइड्स जो कि नेचर में बेसिक भी हैं और एसिडिक भी हैं। अब एक चीज मुझे बताओ, अगर ये मेरे पास बेसिक है नेचर में मेटल ऑक्साइड्स, तो क्या ये बेस के साथ रिएक्ट करेंगे? नहीं। किसके साथ रिएक्ट करेंगे? एसिड के साथ। एसिड के साथ रिएक्ट करके क्या बनाएंगे? सॉल्ट और पानी ना, क्योंकि न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन हो गई। तो एग्जाम्पल देख लो, कॉपर ऑक्साइड। कॉपर ऑक्साइड क्या है? मेटल का ऑक्साइड है, विच मींस नेचर में बेसिक है, ठीक है। हाइड्रोक्लोरिक एसिड क्या होता है? एसिड है ना, तो इसके साथ रिएक्शन करवा दो तो एक्सचेंज ऑफ आयंस होगा, डबल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन है, कॉपर क्लोराइड बन जाएगा CuCl2 और पानी, क्योंकि ये न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन हो रही है तो सॉल्ट और पानी यहाँ पर बन गया। रिएक्शन को बैलेंस कर लेते हैं, दिस इज द बैलेंसिंग। तो यहाँ पर बेसिकली कौन सी टाइप की रिएक्शन अकर करेगी? न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन अकर करेगी, because copper oxide is basic in nature, है ना। It reacted with an acid and formed salt and water. So this is a neutralization reaction. एक और चीज यहाँ पर कलर चेंज भी पूछ लिया जाता है, अभी हमने देखा था ये होता है ब्लैक कलर का, जैसे ही हाइड्रोक्लोरिक एसिड के साथ इसकी रिएक्शन होती है तो यहाँ पर हमें ब्लूइश ग्रीन कलर देखने को मिलता है, that is due to the formation of copper chloride, ठीक है।
अब एम्फोटेरिक वो ऑक्साइड्स होंगे जो बेसिक भी है नेचर में और एसिडिक भी है। मतलब क्या है कि बेसिकली वो दोनों ही नेचर एग्जिबिट कर सकते हैं। बेसिक अगर वो होंगे तो किसके साथ रिएक्ट करेंगे बताओ? एसिड के साथ। एसिडिक अगर होंगे तो किसके साथ रिएक्ट करेंगे? बेस के साथ। एग्जाम्पल देखो ये रिएक्शन, कुछ ऑक्साइड्स हमारे पास एम्फोटेरिक हैं, जैसे कि कौन से? Aluminium oxide, zinc oxide, lead oxide. Magnesium oxide नहीं, ठीक है। मैग्नीशियम ऑक्साइड क्या होता है नेचर में? सिर्फ बेसिक होता है। ये तीनों एम्फोटेरिक हैं, लर्न कर लो इनको, नोट कर लो। ये तीनों एम्फोटेरिक है। एम्फोटेरिक है मतलब एसिड के साथ भी रिएक्ट कर सकते हैं, बेस के साथ भी रिएक्ट कर सकते हैं। यहाँ रिएक्शन किसके साथ हो रही है? एसिड के साथ। मतलब यहाँ पर ये अपना कौन सा नेचर दिखा रहा है? Basic nature. यहाँ पर किसके साथ रिएक्शन हो रही है? बेस के साथ। अपना कौन सा नेचर दिखा रहा है? एसिडिक, ठीक है। क्या बना? सॉल्ट, पानी। यहां भी क्या बना? सॉल्ट और पानी, ठीक है। ये हमने पहले भी देख रखा है, याद है? जिंक की रिएक्शन सोडियम हाइड्रोक्साइड के साथ हमने देखी थी, तो क्या बन रहा था? सोडियम जिंकेट बन रहा था। सिमिलरली यहाँ पर सोडियम एल्यूमिनेट बनेगा। अगर जिंक ऑक्साइड की रिएक्शन कराओगे ना सोडियम हाइड्रोक्साइड के साथ तो क्या बनेगा? सोडियम जिंकेट ही बनेगा, जो कि Na2ZnO2 होता है। यहाँ पर इसका फॉर्मूला क्या है? NaAlO2। This is sodium aluminate, this is sodium zincate. Sodium plumbate बन जाएगा जब हम इसके साथ रिएक्शन कराएंगे सोडियम हाइड्रोक्साइड की, ठीक है। Is this thing clear? ये चीज क्लियर हो गई। जनरली बेसिक होता है नेचर, बेसिक है मतलब एसिड के साथ रिएक्ट करेगा। कुछ हमारे पास एम्फोटेरिक भी हो सकते हैं। एम्फोटेरिक का मतलब है वो दोनों नेचर एग्जिबिट कर सकते हैं, ठीक है। तो ये हमने देख लिया। अब कुछ हमारे पास ऐसे ऑक्साइड्स होंगे जो वाटर सॉल्यूबल होंगे, ठीक है। तो जब वो वाटर सॉल्यूबल होंगे तो वो क्या बनाएंगे? एल्कली ना। एल्कली क्या होते हैं? ऐसे बेसिस जो वाटर सॉल्यूबल हैं। तो हमारे पास कुछ ऐसे मेटल ऑक्साइड्स हैं जो इनसॉल्यूबल होते हैं, बट कुछ ऐसे भी हैं जो पानी में डिसॉल्व हो जाते हैं। जो पानी में डिसॉल्व हो रहे हैं तो वो क्या फॉर्म करेंगे? ऑब्वियसली एल्कली। और एल्कली क्या है? ऐसा बेस है, ऐसे बेसिस हैं जो कि वाटर सॉल्यूबल होते हैं, ठीक है। जैसे कि सोडियम ऑक्साइड है, पोटेशियम ऑक्साइड है, कैल्शियम ऑक्साइड है हमारे पास, ये सब क्या होते हैं? वाटर सॉल्यूबल हैं, तो ये एल्कली बनाएंगे। एल्कली का मतलब हमारे पास ऐसा बेस जो पानी में सॉल्यूबल है, जो घुलता है। I hope this is clear. These are the reactions. आगे बढ़ जाते हैं, reaction of metal with water. देखो मेटल की पानी के साथ जब रिएक्शन होती है सो मेटल ऑक्साइड बनता है और हाइड्रोजन। ये रिएक्शन कब होगी? ये रिएक्शन तब होगी जब ऐसा मेटल ऑक्साइड बनेगा जो कि वाटर में क्या है? इनसॉल्यूबल। अभी यही देखा ना, अगर वो सॉल्यूबल है तो वो तो डायरेक्टली एल्कली बना रहा है ना, ऑक्साइड तो बनेगा ही नहीं क्योंकि ऑक्साइड तो पानी में घुल जाएगा। बट अगर वो मेटल ऑक्साइड इनसॉल्यूबल है पानी में तो रिएक्शन जो है यहीं पर स्टॉप हो जाएगी। बट अगर वो मेटल ऑक्साइड जो है सॉल्यूबल है पानी में, सो ओवरऑल रिएक्शन क्या होगी? ओवरऑल रिएक्शन ये होगी कि मेटल ने रिएक्ट करा पानी के साथ, बनाया मेटल हाइड्रोक्साइड और यहाँ पर हाइड्रोजन गैस इवॉल्व हुई, ठीक है। अगर मेटल ऑक्साइड इनसॉल्यूबल है, reaction will stop here only, but if this is further soluble in water, so it will dissolve in water and it will form metal hydroxide. So metal reacts with water and forms metal hydroxide directly and hydrogen. अगर हमारे पास ऐसा ऑक्साइड बन रहा है जो कि वाटर सॉल्यूबल है। आई होप आप लोगों को समझ में आ गया होगा। This is the one step reaction अगर ऑक्साइड इनसॉल्यूबल है। This is the one step reaction अगर जो ऑक्साइड बना है वो वाटर सॉल्यूबल है। और ये रिएक्शन जो है ये समझाने के लिए लिखी हुई है, ठीक है। तो ये चीज मैंने बता दी है, आई होप क्लियर हो गया होगा। यही चीज यहाँ पर भी एक्सप्लेन कर रखी है। अगेन सारे metals जो हैं सेम रेट के साथ रिएक्ट नहीं करते हैं, जो रेट है वो डिफरेंट होता है और कुछ सॉल्यूबल होते हैं पानी में, कुछ सॉल्यूबल नहीं होते हैं। चलो अब सोडियम पोटेशियम अभी हमने देखा सबसे ज्यादा रिएक्टिव है, top of the reactivity series पे आ रहे हैं। इवन इनके जो ऑक्साइड्स हैं वो वाटर सॉल्यूबल हैं। सो ये तो डायरेक्टली क्या बनाएंगे, hydroxide and hydrogen gas evolve करेंगे। एंड ऑल्सो बिकॉज ये सबसे ज्यादा रिएक्टिव हैं तो इनकी जो रिएक्शंस हैं वो हाईली विगरस होंगी, है ना। These reactions will be highly vigorous and यहाँ पर a large amount of heat energy will be evolved. बहुत ज्यादा अमाउंट में हीट एनर्जी यहाँ पर इवॉल्व होगी, जिसकी वजह से अगेन यहाँ पर इवन ये जो पानी अगर है ना, जो पानी हमने ले रखा है, इवन अगर ये हमारे पास कोल्ड है तभी भी, मतलब यहाँ पर टेम्परेचर की जरूरत ही नहीं है। सोचो आप कुछ टेम्परेचर प्रोवाइड ही नहीं कर रहे हो, कोल्ड वाटर में ही इतनी विगरस रिएक्शन दिखा दे रहा है, हाईली एक्सोथर्मिक रिएक्शन है ये। एंड जो हीट एनर्जी इवॉल्व हो रही है ना, वो क्या काम कर रही है, देखो हीट एनर्जी इवॉल्व हुई तो ये जो इवॉल्व हाइड्रोजन है ये इजीली फायर कैच कर जाती है, आग पकड़ लेती है। तो यहाँ पर भी आग लगने के चांसेस हमारे रहते ही रहते हैं, ठीक है। बहुत ही एक्सोथर्मिक रिएक्शन है, बहुत ज्यादा अमाउंट में हीट यहाँ पर निकलती है। It is a very violent reaction. I hope this is clear. ये हो गया। फिर हम आ जाते हैं कैल्शियम में। अब ये जो कैल्शियम है ना, ये कोल्ड वाटर के साथ बिल्कुल रिएक्ट करता है, ठीक है, बट यहां पर हीट एनर्जी इवॉल्व नहीं होगी, ठीक है, विच मींस जो हाइड्रोजन है that will not catch fire, this reaction is less violent. तो सोडियम पोटेशियम कोल्ड वाटर के साथ रिएक्ट कर रहे हैं, हाईली एक्सोथर्मिक रिएक्शन है, हाईली वायलेंट है, but this is less violent, but हाँ ये कोल्ड वाटर के साथ रिएक्ट करता है, ठीक है। अब ये जो कैल्शियम है ना, ये फ्लोट करने लगता है, ठीक है, जैसे रिएक्शन हुई ना, जैसे मान लो ये रिएक्शन हुई है, यहाँ पर सोल्यूशन है, ये कैल्शियम ऊपर पे फ्लोट करने लग रहा है। क्यों फ्लोट कर रहा है? क्योंकि हाइड्रोजन गैस के बबल्स इवॉल्व होते हैं, ठीक है। ये जो बबल्स है ना, ये कैल्शियम के सरफेस के साथ चिपक जाते हैं। अब अगर कैल्शियम के सरफेस के साथ चिपक गए है ना, तो ये क्या करेंगे, ऊपर इसको लेके जाएंगे, है ना, बिकॉज हाइड्रोजन गैस तो काफी हल्की होती है, ऊपर लेके जाएंगे, सो कैल्शियम भी क्या करेगा, ऊपर फ्लोट करेगा। दिस इज द रीजन, ठीक है। चलो उसके बाद हम आ जाते हैं मैग्नीशियम में। मैग्नीशियम कोल्ड वाटर के साथ नहीं रिएक्ट करता है, मैग्नीशियम जो है हॉट वाटर के साथ रिएक्ट करता है। रिएक्शन अगर हम लिखना चाहें तो सिमिलर रिएक्शन होगी। मैग्नीशियम ने पानी के साथ रिएक्ट करा, मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड बनाया और हाइड्रोजन गैस इवॉल्व हो गई। This is the balanced reaction, ठीक है। अगेन यहाँ पर भी जो मैग्नीशियम है वो भी फ्लोट करने लगता है, क्यों? Because again the same reason, because the bubbles of hydrogen gas evolved, they stick to the surface of magnesium, ठीक है। तो ये चीज हमारे पास हो गई। फिर कुछ ऐसे भी हमारे पास metals एग्जिस्ट करते हैं जो ना ही कोल्ड वाटर के साथ रिएक्ट करेंगे ना ही हॉट वाटर के साथ, बट किसके साथ करेंगे? स्टीम के साथ। स्टीम क्या है? हमारे पास वेपर फॉर्म है पानी का ही, तो स्टीम के साथ रिएक्ट ये कर जाएंगे और ये ऐसे ऑक्साइड्स बनाते हैं जो वाटर सॉल्यूबल नहीं होते हैं, तो यहाँ पर ऑक्साइड पे ही इनकी कहानी खत्म, हाइड्रोक्साइड नहीं बनेगा यहाँ पर, ठीक है। सो ये रिएक्शंस है। और क्या है वो metals? जैसे कि हमारे पास एल्यूमिनियम है, आयरन है, जिंक है। ये अगर ऑक्साइड बना रहे हैं तो वो ऑक्साइड फर्दर पानी में सॉल्यूबल नहीं है, तो जिंक हाइड्रोक्साइड, आयरन हाइड्रोक्साइड, इनको हम कभी भी एल्कली नहीं बुला सकते हैं। समझ में आ गया? ये नॉर्मल बेसिस ही रहेंगे। तो ये रिएक्शंस हैं और ये स्टीम के साथ रिएक्ट कर रहे हैं। रिमेंबर यहाँ पर इसीलिए हमने जी लिखा है इनकी फिजिकल स्टेट को। कुछ ऐसे भी metals हैं जो रिएक्ट ही नहीं करेंगे पानी से, चाहे तुम स्टीम ले आओ, कोल्ड वाटर, हॉट वाटर, कुछ भी ले आओ, आइस ले आओ, ठीक है, किसी के साथ रिएक्ट ये नहीं करेंगे। तो क्या है हमारे पास ये metals? Lead, copper, silver, gold तो हमारे पास थे ही, ये वाटर के साथ बिल्कुल रिएक्ट नहीं करेंगे, ठीक है। चलो अब हम रिएक्शन देख लेते हैं metals की विद एसिड। एसिड के साथ रिएक्शन करेंगे तो ये तो हमने पहले ही देख रखा है, सॉल्ट और हाइड्रोजन गैस इवॉल्व होती है। जैसे जिंक की रिएक्शन हो गई हाइड्रोक्लोरिक एसिड के साथ, जिंक क्लोराइड बना और हाइड्रोजन गैस इवॉल्व हो गई। This is the balancing. Her case में हाइड्रोजन गैस इवॉल्व होती है, बट अगेन यहाँ पर एक्सेप्शन है। Chemistry is all about exceptions, ठीक है। तो यहाँ पर भी एक्सेप्शन है। एक ऐसा एसिड है जिसके साथ अगर आप रिएक्शन करवाओगे किसी मेटल की, वो हाइड्रोजन गैस इवॉल्व नहीं करेगा। कौन सा है वो एसिड? HNO3। क्या कहते हैं इसको? नाइट्रिक एसिड कहते हैं, ठीक है। अब ये क्यों हाइड्रोजन गैस इवॉल्व नहीं करता है? क्योंकि ये एक बहुत ही स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है, ठीक है। This is a very strong oxidising agent. तो जो हाइड्रोजन गैस इवॉल्व होनी होती है ना, उसको ये H2O में ऑक्सीडाइज कर देता है और खुद ये रिड्यूस हो जाता है नाइट्रोजन के किसी ऑक्साइड में, ठीक है। खुद क्या होगा? रिड्यूस। जैसे नाइट्रोजन के ऑक्साइड्स अलग अलग होते हैं, नाइट्रिक ऑक्साइड है, NO2 है, N2O है, ठीक है। इन सब में ये क्या हो जाता है? खुद रिड्यूस हो जाता है और हाइड्रोजन गैस जो इवॉल्व होने वाली होती है उसको ये पानी में ऑक्सीडाइज कर देता है। सो, क्या रीजन है कि HNO3 के साथ रिएक्शन करने पे हाइड्रोजन गैस इवॉल्व नहीं हो रही है? रीजन है कि वो बहुत ही स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है, हाइड्रोजन को ऑक्सीडाइज कर दे रहा है into water. Is this clear? तो ये हमारा एक्सेप्शन हो गया। अब यहाँ भी कुछ एक्सेप्शन है, कुछ ऐसे metals हैं जो रिएक्ट कर जाते हैं और हाइड्रोजन ही इवॉल्व करते हैं। क्या है वो? तो वो है मैग्नीशियम और मैंगनीज, ठीक है। Manganese, this is the spelling, ठीक है, Mn होता है इसका symbol and this is magnesium. Mg क्या होता है? मैग्नीशियम होता है। कंफ्यूजन नहीं करनी है। ये दोनों जो हमारे पास metals है ना, ये दोनों HNO3 के साथ रिएक्ट करके हाइड्रोजन गैस को इवॉल्व कर लेते हैं, but again the condition is कि 1% डाइल्यूट HNO3 हमारे पास होना चाहिए, बहुत ही डाइल्यूट नाइट्रिक एसिड होना चाहिए, क्योंकि अगर ये कॉन्सेंट्रेटेड होगा तो ऑब्वियसली ये बहुत ही स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट बन जाएगा और हाइड्रोजन गैस को ही ये इवॉल्व करेगा। इज दिस थिंग क्लियर? ठीक है, सॉरी, uh, अदरवाइज अगर ये स्ट्रॉन्ग है तो हाइड्रोजन इवॉल्व नहीं करेगा, पानी बना देगा। हाइड्रोजन कब इवॉल्व करेगा? जब बहुत ज्यादा ये डाइल्यूट है। समझ में आ गया? तो यही चीज हमने यहाँ पर भी लिखी हुई है। आई होप आपको लोगों को समझ में आ गया होगा। अब हम आ जाते हैं एक और इंपॉर्टेंट टॉपिक पे, जो कि है एक्वारेजिया। अब हमें पता है, अभी हमने पढ़ा भी, जो एसिड्स है हमारे पास, ठीक है, बहुत सारे एसिड्स हैं, HCl है, HNO3, H2SO4, ये जो एसिड्स है ना, ये नोबल metals को कभी डिसॉल्व नहीं कर सकते हैं। नोबल metals क्या है? सिल्वर है, गोल्ड है, प्लैटिनम है, इनको कभी ये जो एसिड्स है ना डिसॉल्व नहीं कर सकते हैं। बट एक ऐसा हमारे पास सोल्यूशन है जो डिसॉल्व करा सकता है नोबल metals को, उसको हम एक्वारेजिया बोलते हैं। इसका मतलब है रॉयल वाटर, ठीक है, रॉयल वाटर के लिए हम टर्म इस्तेमाल कर रहे हैं एक्वारेजिया, ठीक है, अम्लराज इसको हम हिंदी में बोलते हैं। तो ये हमारे पास मिक्सचर होता है दो एसिड्स का। क्या है वो दो एसिड्स? HCl और HNO3। दोनों ही हमारे पास कैसे होंगे? Concentrated. This is also concentrated and this is also concentrated. कितने रेशियो में? थ्री रेशियो वन। तीन पार्ट हम HCl के लेते हैं, एक पार्ट हम HNO3 का लेंगे। अगर मैंने इसको 10 ml ले रखा है, मुझे इसको 30 ml लेना पड़ेगा, उसका ट्रिपल। समझ में आया? This is what is meant by three ratio one. तो ये हमारे पास हो गया, इतना समझ में आया। तो एक्वारेजिया क्या है? That is a mixture of two acids which are concentrated HCl and concentrated HNO3 in the ratio three ratio one, ठीक है। ये गोल्ड को भी डिसॉल्व कर सकता है, सिल्वर को भी, प्लैटिनम को भी, बट अगर आप इंडिविजुअल एसिड्स में डालोगे, आप ट्राई करो HCl में डालने का, ट्राई करो अलग से HNO3 में डालने का, ये कभी भी डिसॉल्व नहीं करा पाएंगे। बट इस रेशियो में अगर आप ये सोल्यूशन बना दोगे ना तो ये डिसॉल्व करा पाएंगे। हाईली कोरोसिव है, बहुत ज्यादा फ्यूमिंग लिक्विड है, तो ऑब्वियसली यार गोल्ड को अगर डिसॉल्व करा पा रहा है तो बाकी चीजों को तो ये बिल्कुल डिसॉल्व कर ही देगा, ठीक है। तो ये हमारे पास हो गया।
फिर ये तो यार हमारे पास डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन है, very simple. This reaction we have already studied in our first chapter, ज्यादा कुछ बताने की मुझे जरूरत है नहीं। अगर ये मेटल ज्यादा रिएक्टिव होता है तो इस वाले मेटल को ये डिस्प्लेस कर देता है, वो मेटल बाहर निकल जाता है और इसका सॉल्ट सोल्यूशन तैयार हो जाता है, ठीक है। बस इतना ही है। रिएक्टिविटी सीरीज लर्न कर लो। कौवे ने कहा मोगली अब जिंदगी फटी पुरानी हो चुकी है, आगे आओ, लर्न करा रखा था। कौवे के क्या होता है? पोटेशियम, ने एन ए सोडियम, कहा सी ए कैल्शियम, मोगली एम जी मैग्नीशियम। अब जिंदगी है ना, अब ए एल एल्यूमिनियम, जिंदगी जेड एन जिंक हो गया, फटी एफ ई आयरन, पुरानी पी बी लेड, हो यहां पर हाइड्रोजन आ जाएगा, ठीक है। चूंकि सी यू कॉपर है, यहां पर एच जी है मरकरी, आगे आओ ए जी ए यू, तो ए जी क्या है सिल्वर, ए यू क्या है गोल्ड। जो टॉप पे होते हैं हमें पता है वो मोस्ट रिएक्टिव होते हैं, सबसे ज्यादा रिएक्टिव हैं। फिर रिएक्टिविटी घटती जाती है और नीचे लीस्ट रिएक्टिव वाले आते हैं, ठीक है। सो ये हमारा middle of the reactivity series है, ये top of the reactivity series, ये bottom of the reactivity series, ठीक है। चलो क्लियर है, ठीक है। तो सारी चीजें यार हमने देख ली हैं, आई होप आप लोगों को समझ में आ गया होगा। एक बार रिवाइज करा देती हूँ। ऑक्सीजन के साथ रिएक्शन होगी, मेटल ऑक्साइड बनेगा जो बेसिक होता है। अब ये एम्फोटेरिक भी हो सकते हैं, जैसे एल्यूमिनियम, जिंक और लेड। एम्फोटेरिक का मतलब एसिड बेस दोनों के साथ रिएक्शन दिखा सकते हैं, दोनों का नेचर एग्जिबिट करते हैं, ठीक है। अलग अलग रिएक्टिविटी होती है, सबसे ज्यादा रिएक्टिव सोडियम और पोटेशियम, इसीलिए इनको केरोसिन में हम रखते हैं। फिर उसके बाद यहाँ पर ऑक्साइड लेयर बन रही है जो प्रोटेक्टिव है काफी, इसीलिए हमने एनोडाइजिंग वाली मेथड भी देखी। फिर उसके बाद हमने देखा आयरन तो रिएक्ट नहीं करता है बट फिलिंग्स बहुत विगरसली रिएक्ट करती हैं। कॉपर बर्न नहीं करता है, कॉपर ऑक्साइड की लेयर बनाता है। सिल्वर गोल्ड जो है रिएक्ट ही नहीं करेंगे, कितना भी हाई टेम्परेचर हम ले लें, ठीक है। ये चीज तो ऑलरेडी बता चुकी हूँ। फिर आगे बढ़ जाते हैं। फिर यहाँ पर हमने देखा कुछ ऐसे ऑक्साइड्स हैं जो पानी में सॉल्यूबल होंगे, तो वो क्या बनाएंगे, वो बनाएंगे एल्कली। पानी के साथ जब रिएक्शन होगी तो ऑक्साइड तब बनेगा जब वो ऑक्साइड फर्दर पानी में सॉल्यूबल नहीं होगा, बट अगर वो पानी में सॉल्यूबल है तो डायरेक्टली मेटल हाइड्रोक्साइड बनेगा, ठीक है। इसमें भी अलग अलग चीजें आई। सबसे पहले हमारे पास सोडियम पोटेशियम जो सबसे ज्यादा रिएक्टिव हैं, अगेन विगरस रिएक्शंस दिखाएंगे, फायर कैच करेंगे, कोल्ड वाटर के साथ रिएक्ट करेंगे। फिर कैल्शियम आया जो कि कोल्ड वाटर के साथ रिएक्ट करता है, बट यहाँ पर बहुत ज्यादा वॉयलेंट रिएक्शन नहीं होती है, लेस वॉयलेंट होती है। कैल्शियम फ्लोट करने लग जाता है, ठीक है, क्यों? बिकॉज हाइड्रोजन के बबल्स उसके सरफेस के साथ चिपक जाते हैं। फिर मैग्नीशियम जो है कोल्ड के साथ नहीं बट हॉट वाटर के साथ रिएक्ट करेगा और कैल्शियम के जैसा ही बिहेवियर मैग्नीशियम भी दिखाएगा, ये भी फ्लोट करने लगेगा। कुछ metals हैं जो कोल्ड हॉट दोनों के साथ रिएक्ट नहीं करेंगे, स्टीम के साथ करेंगे, वो ऑक्साइड बनाएंगे, हाइड्रोक्साइड नहीं बनाएंगे, क्योंकि ये ऑक्साइड्स फर्दर पानी में सॉल्यूबल नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पर आयरन है, जिंक है हमारे पास और एल्यूमिनियम है। कुछ ऐसे metals हैं जो पानी के साथ रिएक्ट ही नहीं करेंगे, lead, copper, silver, gold, platinum, ये सारे हो गए, ठीक है।
फिर हम आ, आ गए थे मेटल की रिएक्शन विद एसिड पे, which is very simple, salt और हाइड्रोजन बनता है जनरली, बट एक्सेप्शन है nitric acid, strong oxidising agent है, हाइड्रोजन गैस इवॉल्व नहीं करेगा, ठीक है। क्यों नहीं करेगा? क्योंकि इसको पानी में ऑक्सीडाइज कर देगा। बट कुछ एक्सेप्शन है, मैग्नीशियम और मैंगनीज, इन दोनों के साथ जब रिएक्शन होगी तो यस हाइड्रोजन गैस इवॉल्व होती है, बट यहाँ भी कंडीशन है बहुत ही ज्यादा डाइल्यूट एच एन ओ थ्री होना चाहिए, कॉन्सेंट्रेटेड होगा तो अगेन पानी बनेगा, हाइड्रोजन गैस नहीं बनेगी, ठीक है। एक्वारेजिया देखा, क्या है एक्वारेजिया? एक ऐसा लिक्विड है जो नोबल metals को भी डिसॉल्व करा सकता है। किस रेशियो में कितने एसिड ले रहे हैं? HCl और HNO3। HCl के तीन पार्ट्स होते हैं, HNO3 का एक पार्ट होता है, ठीक है। उसके बाद हमने देखा मेटल की रिएक्शन विद सॉल्ट सोल्यूशन, ठीक है, ऑफ द अदर metals कैसे होंगी। इस तरीके से रिएक्शन होगी, अगर ये मेटल ज्यादा रिएक्टिव है तो दूसरे को इजीली डिस्प्लेस कर देगा। एग्जाम्पल एक बार देख लेते हैं, जिंक प्लस CuSO4। आप लोगों को खुद पहले सोचना है और फिर मुझे बताना है क्या ये रिएक्शंस होंगी या नहीं। जिंक क्या होता है? कॉपर से ज्यादा रिएक्टिव होता है, कॉपर को कर देगा डिस्प्लेस, जिंक सल्फेट बन जाएगा और कॉपर डिस्प्लेस हो जाएगा। इसका कलर क्या होता है? ब्लू। जिंक सल्फेट बन गया जो कि होता है कलरलेस, तो यहाँ पर कलर चेंज अकर करा from blue solution to colourless solution. Will this reaction occur? No. Why no? Because copper is less reactive than iron. It cannot displace iron. But इसका अगर मैं उल्टा कर दूं, iron plus copper sulphate, so yes ये रिएक्शन अकर करेगी because iron is more reactive than copper, so it will displace copper, ठीक है। तो यहाँ पर फेरस सल्फेट बन गया और कॉपर यहाँ पर डिस्प्लेस हो गया, ठीक है। यहाँ पर इसका कलर क्या होता है? अभी हमने देखा इसका कलर ब्लू है और फेरस सल्फेट का क्या होता है? ग्रीन। तो यहाँ पर ब्लू सोल्यूशन से ग्रीन में कलर चेंज हो गया। ऑल्सो अगर मान लो आप क्या करोगे, जैसे यहाँ पर जो डायग्राम गिवन है ना, इसको देख लेते हैं। अगर आपने क्या करा, ब्लू कलर का यहाँ पर कॉपर सल्फेट सोल्यूशन लिया है और आयरन नेल आपने इंसर्ट करी है, आप कुछ देर के लिए इसको छोड़ दो, आपको देखने को मिलेगा कि यहाँ पर ग्रीन कलर में चेंज हो गया है सोल्यूशन सबसे पहले, और जो आयरन नेल थी ना, जैसे मान लो ये आयरन नेल है, इसके बाहर पर से आपको थोड़ी ब्राउनिश लेयर देखने को मिलेगी। ब्राउन तो यहाँ दिख नहीं रहा, यही वाला ले लो, ठीक है। बाहर से हमें थोड़ी ब्राउनिश लेयर देखने को मिलेगी, वो किसकी वजह से है? वो कॉपर की वजह से है, क्योंकि आपको पता है कॉपर रेडिश ब्राउन कलर का होता है, ठीक है। तो ये चीजें हो गई हैं। अब हम एनसीईआरटी के इंटेक्स्ट जो क्वेश्चंस हैं उन पे आ जाते हैं, देख लेते हैं क्या है पहला question, why is sodium kept immersed in kerosene oil. अभी एक्सप्लेन करा था, बिकॉज सोडियम एंड जो पोटेशियम है ये दोनों ही हाईली रिएक्टिव होते हैं and if they are kept in open they easily can catch fire, hence हम इनको केरोसिन ऑयल में इमर्स करके रखते हैं, ठीक है।
फिर हमारे पास अगला question, write equations for the reaction of iron with steam. बहुत सिंपल है, आयरन की रिएक्शन स्टीम के साथ H2O, ठीक है, स्टीम भी H2O ही है। क्या बनाता है ये? Ferric oxide Fe2O3 and hydrogen gas यहाँ पर इवॉल्व होती है। इसको एक बार अगर हम बैलेंस करें तो कैसे होगा? हेयर इट विल बी 3, ठीक है, यहाँ पर हम 3 लिख देते हैं और दो यहाँ पर आयरन एटम्स आ गए, दो आयरन के एटम्स और दो यहाँ पर भी हैं, छह हाइड्रोजन हो गए, छह हाइड्रोजन, तीन ऑक्सीजन, तीन oxygen, so this is balanced, ठीक है। कैल्शियम और पोटेशियम की विद वाटर, तो कैल्शियम की रिएक्शन पानी के साथ और पोटेशियम की रिएक्शन पानी के साथ, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड बनेगा, हाइड्रोजन गैस इवॉल्व होगी, यहाँ पर 2 लिख देंगे। पोटेशियम हाइड्रोक्साइड बनेगा और हाइड्रोजन गैस इवॉल्व होगी। बैलेंसिंग इसकी मैंने अच्छे से सिखाई थी, ठीक है, इस तरीके से हम बैलेंस इजीली कर लेंगे। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, samples of four metals A, B, C and D were taken and added to the following solution one by one. The results obtained have been tabulated as follows. ठीक है, ये टेबल बना रखा है, इस टेबल का यूज करना है to answer the following questions about metals A, B, C and D. Which is the most reactive metal? बताओ सबसे ज्यादा रिएक्टिव कौन सा होगा जो सबको डिस्प्लेस कर सक, कर सकता है, है ना। तो देखना है हमें यहीं पे ए आयरन को डिस्प्लेस नहीं कर पाया तभी रिएक्शन नहीं हुई, कॉपर को इसने डिस्प्लेस कर दिया, ठीक है, फिर यहाँ पर कोई रिएक्शन ही नहीं शो कर रखी है हमें। बी जो है, बी ने देखो आयरन को डिस्प्लेस कर दिया है, विच मीन्स ये रिएक्टिव हो सकता है। फिर यहाँ पर हमें पता नहीं है, यहाँ पर कोई रिएक्शन नहीं है, यहाँ पर हमें ऑब्जर्वेशन गिवन नहीं है। उसके बाद देखो जो सी है वो यहाँ पर किसी को डिस्प्लेस नहीं कर पाया, बट हाँ सिल्वर को डिस्प्लेस उसने कर दिया है। डी को देखो तो वो किसी को भी डिस्प्लेस नहीं कर पाया। तो क्लियरली मुझे दिख रहा है कि ये वाला जो बी मेटल है ना वो क्या है, सबसे ज्यादा रिएक्टिव है। क्यों है, रीजन बताओ। Reason is B displaced one of the most reactive metal of this, of these actually, है ना। इन चारों में सबसे ज्यादा रिएक्टिव कौन सा होता है, जिंक। बट जिंक को तो कोई भी डिस्प्लेस नहीं कर पाया था। जिंक के बाद कौन सा रिएक्टिव होता है, आयरन। आयरन को इसने डिस्प्लेस कर दिया, विच मीन्स ये बी आयरन से क्या होगा, ज्यादा रिएक्टिव। सो मोस्ट रिएक्टिव क्या है, मेटल बी। अगर रीजन पूछा जाएगा, रीजन क्या लिखोगे, iron is very reactive and if B can displace it, so it is obviously more reactive than iron as well. So hence this is the most reactive metal. ठीक है, next, what would you observe if B is added to a solution of copper sulfate? B iron से ज्यादा रिएक्टिव है, आयरन कॉपर को डिस्प्लेस कर सकता है, तो आयरन से कोई ज्यादा रिएक्टिव है वो भी तो कॉपर को डिस्प्लेस कर सकता है। तो यहाँ पर हम क्या लिखेंगे, क्या ऑब्जर्वेशन होगा हमारा, ये ऑब्जर्वेशन होगा that the blue colour of copper sulphate solution solution will fade, ठीक है। और वो किसमें चेंज होगा वो हम नहीं बता सकते हैं क्योंकि हमें नहीं पता कि बी मेटल कौन सा है, बट हाँ हम ये जरूर बता सकते हैं कि इसका कलर फेड जरूर होगा या फिर इसका कलर चेंज जरूर होगा as a displacement reaction will occur over here and B will displace copper, ठीक है। बी क्या करेगा, बी डिस्प्लेस करेगा कॉपर को, ठीक है, B will displace copper, clear. And reason पूछा जाएगा तो वही ऑब्वियस रीजन है, iron is more reactive than copper and if B can displace iron so it can displace copper as well, ठीक है। Arrange the metals A, B, C and D in the order of decreasing reactivity. Decreasing मतलब पहले सबसे ज्यादा रिएक्टिव, सबसे ज्यादा रिएक्टिव क्या है, B है। उसके बाद बताओ कौन सा होगा, ऑब्वियसली A ना, क्योंकि A ने कॉपर को डिस्प्लेस कर दिया है। फिर उसके बाद देखो ये D ने तो किसी को भी डिस्प्लेस नहीं करा, बट C में इतनी तो हिम्मत थी कि सिल्वर को डिस्प्लेस कर सके, तो C उससे थोड़ा कम रिएक्टिव और D क्या है, लीस्ट रिएक्टिव। डिक्रीजिंग ऑर्डर में बताना था ना, तो ये मोस्ट रिएक्टिव, ये लीस्ट रिएक्टिव। इंक्रीजिंग होता तो हम सबसे पहले D लिखते, फिर C, फिर A और फिर B। ये हमारा इंक्रीजिंग ऑर्डर होता and this is the decreasing order, ठीक है। चलो तो हो गया ये वाला क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन ये वाला है, which gas is produced when dilute hydrochloric acid is added to a reactive metal. बहुत ही सिंपल है, HCl एक एसिड है, एसिड की रिएक्शन अगर एक हाईली रिएक्टिव मेटल से होगी तो सॉल्ट बनता है और हाइड्रोजन गैस इवॉल्व होती है। सो गैस का नेम क्या है, हाइड्रोजन है। Write the chemical reaction when iron reacts with dilute sulphuric acid. तो यहाँ पर देखो फेरस सल्फेट बन जाएगा और हाइड्रोजन गैस इवॉल्व हो जाएगी, सिंपल रिएक्शन और ऑलरेडी ये बैलेंस्ड है। Last question, what would you observe when zinc is added to a solution of iron sulphate. देखो क्लियरली जिंदगी फटी पुरानी, जिंदगी Zn ऊपर आता है फटी, आयरन नीचे आता है रिएक्टिविटी सीरीज में। सो जिंक क्या करेगा, आयरन को इजीली डिस्प्लेस कर देगा। तो ऑब्जर्वेशन हमारा क्या होगा, ऑब्जर्वेशन ये होगा that a displacement reaction will occur and the green colour of the ferrous sulphate solution will change to a colourless solution, ठीक है। केमिकल रिएक्शन लिखनी थी, ऑलरेडी लिख दिया, ठीक है, और ऑब्जर्वेशन भी बता दिया। ये जो कलर चेंज हो रहा है ना, ये आपको एज एन ऑब्जर्वेशन यहाँ पर बताना है, ठीक है। तो देखो सारे क्वेश्चंस हो गए, पूरा कॉन्सेप्ट हमने अच्छे से यहाँ पर पढ़ लिया है। आई होप इस वीडियो से आप लोगों को बहुत ज़्यादा हेल्प मिली होगी, और अगर पसंद आई है वीडियो तो अपने दोस्तों के साथ शेयर कर देना। That is it for this video. Next video में मिलते हैं, till then bye everyone, take care and all the very best. अच्छे से पढ़ते रहो।